आज मानिये सुप्रीम कोर्ट ने एक और बहुत महत्पूर्ण फैसला दिया है कि जिस तरह से उस चुनी हुई सरकार को काम करने से रोका जा रहा था कॉंस्टिटूशन की मनमानी इंटर्पेटेशन करके जिस तरह से हर काम में टांगड़ाई जा रही थी वो चाहे CCTV लगाने का फैसला हो वो चाहे गरीबों को राषेण पहुचने का फैसला हो वो चाहे ट्रांसफर पोश्टिंग का फैसला हो हरrast़ीज में टांगड़ाई जा रही थी आज मैं दिल्ली की जनता की तरफ से माननिये सुप्रीम कोट को माननिये उस्तम नयाले के नयाधीशों को तहे दिल से दिल्ली की जनता की और से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने एक बहुत एतिहासिक फैसला दिया है, जिसमें दिल्ली की जंता को उन्होंने सुप्रीम बताया है, सुप्रीम कोट ने ये कहा है जो सबसे महतोपूरबात है, वो ये है, कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार के जो decision होंगे, वो decision LG अपने मन माने तरीके से पलट नहीं सकते, reject नहीं कर सकते, उनके उपर बैठ नहीं सकते कहने का मतलब यह है कि यह बहुत ही exceptional circumstances में होगा कि LG चुनी हुई सरकार के निर्णे को निरस्त कर दे या उसको turn down कर दे